आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुंचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
सरकार के प्रयासों से खाद्य तेलों की कीमतें लगातार कम हो रही हैं। इसके बावजूद खुदरा बाजार में दुकानदार तीस से चालीस रुपए प्रति लीटर महंगा बेच रहे हैं। बाजार सूत्रों का कहना है कि जिस तरह खाद्य तेलों के थोक मूल्य में कमी आई है, उसका लाभ आम उपभोक्ताओं को भी मिलना चाहिए, लेकिन उन्हें मनमाने ढंग से एम आर पी से बहाना लूट रहा लेकिन उन्हें मनमाने ढंग से एम आर पी के बहाने लूटा जा रहा है। इसे दुरुस्त करने की जिम्मेदारी सरकार को निभानी चाहिए। एम आर पी की आड़ में मौजूदा कीमत के हिसाब से sarson तेल एक सौ चौवन से एक सौ साठ रुपए लीटर मिलना चाहिए, पर ग्राहकों का लगभग एक सौ नब्बे रुपए लीटर के आसपास इसे बेचा जा रहा है। इसी तरह ग्राहकों से मूंगफली पर लगभग सत्तर रुपए किलो, सूरजमुखी पर लगभग चालीस रुपए किलो और बाकी खाद्य तेलों पर तीस से चालीस रुपए किलो अधिक लिए जा रहे हैं। अभी कुछ महीने पहले सरकार के साथ तेल उद्योग के बड़े कारोबारियों की बैठक में खाद्य तेलों के अधिकतम खुदरा मूल्य एम आर पी को अधिक रखने जैसी गड़बड़ी की बात सामने रखी गई थी, लेकिन एम आर पी को लेकर अभी भी गड़बड़ियों गड़बड़ियों की शिकायतें आ रही हैं और सरकार को इसे दुरुस्त कराने को लेकर चौकन्ना ही होना पड़ेगा। छापे मारने से कई अधिक कारगर खुदरा में बिकने वाले खाद्य तेलों के एम आर पी की जांच से मदद मिलने की संभावना है, नहीं तो सरकार के शुल्क कम करने जैसी पहले का कोई फायदा नहीं होगा। Report, Market Times T V.
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।